नवश्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है नीगो लाइफलाइन होमियोपेथी में और आज 10 अप्रेल है, होमियोपेथी की जिन्होंने अविश्कार किया है डॉक्टर सेमिलर हनीमन उनका आज बर्डे है तो उस बर्डे को जैसे कि आप सब जानते हैं, वर्ड होमियोपेथी डे के रूपे मनाया जाता है इस खास दिन पर हम आपके लिए कुछ खास लाए हैं जी हाँ दोस्तों, एक कॉमन समस्या है जनरल प्रोब्लम आजकल देखी जाती है और वो समस्या है बालनेस, गंजापन, बालों के जड़ने की समस्या और इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए कुछ खास लेकर आए हैं काफी रिसर्च के बाद, प्रिनिकल ट्राइल्स के बाद हमें बहुत खुशी हो रही है कि यह चीज आज आपके सामने रखेंगे तो अगर आप भी अपनी हैर प्रोब्लम से या अपनी किसी भी हैर को लेकर आपकी कोई सी भी प्रोब्लम हो और उससे आप निजात पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें जी यह दोस्तों दोस्तों आजकल होता क्या है ना कि जनरली जब भी बालनेस की समस्या आती है या गंजापन की समस्या आती है बाल जहन्ने की समस्या आती है तो लोग काफी परेशान काफी तरह के प्रोडक्ट का यूज करते हैं लेकिन उन्हें रिजल्ट नहीं मिलता है और तब तक रिजल्ट मिलता है जब तक वो कोई भी प्रोडक्ट अपलाय कर रहे होते हैं और इसी चीज़ को धियान में रखते वे हम आज आपके लिए कुछ खास लाए हैं जैसे कि और आपको बालों के जढने की समस्या है और आपको बालों के जढडने की समस्या है और आप इसके लिए एक बहुत ही अच्छा इलाज लेना चाहते हैं देखो एक होता है इलाज लेना और एक होता है प्रोड़क्ट खरितना ओवर दे काउंटर आप प्रोड़क्ट खरित के अपने ही पेर पर कुलाड़ी मारने का काम करते हैं क्योंकि जब तक आपकी हेर प्रोड़क्ट की वजह पता नहीं चलेगी देखो हेर प्रोड़क्ट की वजह बहुत सारी हो सकती है आपके हॉर्मोन्स की वजह से हो सकता है नीन ना आने की वजह से हो सकता है डिप्रेशन की मेडिसिन्स की वजह से हो सकता है बहुत सारी over-the-counter drug ले दी जाती है या injections दिये जाते हैं उसकी वज़े से हो सकता है तो सब के लिए कारण जो है वो अलग-अलग होता है unhealthy die, unhealthy deficiency के कारण भी आपको helpful हो जाता है साथ ही साथ अभी जो हम share करने वाले हैं वो एक regular based पे use करने वाला चीज है लेकिन हमारे पास हर चीज के लिए अगर आपको dendruff है, scalp में infection है या फिर कुछ और आपके hair का type ठीक है, thin है, freezy है, curly है उन सब के लिए हमारे पास बहुत अच्छा solution है आप सब के hair के लिए तो आप consult कर सकते हैं और हम जब patient से बात करते हैं, consult करते हैं तो हम patient के बारे में सारी जानकारी लते हैं, उसके सारे symptom को note down करते हैं, उसके मानसिक लक्षनों को note down करते हैं, उसके शारिरिक लक्षनों को note down करते हैं पेशन की जिन्दीगी को समझते हैं कि उसकी दिंचरिया कैसी है जब हमें सारी चीजे समझ आती है तो हम उसको रिपर्टराइज करते हैं और उसके बोडी के अकोर्डिंग जो है तो हमारी ट्राइल केट है जो हमने काफी रिसर्च के बाद बनाई है जो रेगुलर यूस आप करते हैं यह बिल्कुल नैचुरल प्रोड़क्स है यह ट्राइल केट हमने इसी लिए बनाई है क्योंकि जो लोग पहले विश्वास वाली चीज होती है अगर आपको श्वास हो जाएगा तो आप इस चीज को बड़े पैक में भी ले सकते लेकिन यह ट्राइल केट इसलिए ताकि आप केमिकल छोड़के एक बार इस नैचुरल प्रोड़क्स को ट्राइ करें तो जब भी आपको यह खरीदना होगा तो आप हमको इस नंबर पे जो यह आपको इसक्रीन पर नंबर दिखाए दे रहें इस नंबर पे आप हमें फोन कर सकते हैं वोट्षप कर सकते हैं और हम आपसे पूरी जानकरी लेंगे सबसे पहले कि आपके बाल कैसे हैं आपके बालों के जो है फोटोज हमको चाहिए रहेंगे तो उसके अकोडिंग हम फिर आपसे सबसे क्या ट्रिट्मेंट्स ही बेटता है वो तियार करके देंगे तो इसको हम अन्बॉक्स करते हैं तो यह है हे हेर कोई ठीक है फ्राइल पेक आप केसे अपलाय करना है को अपलाय करने का तरीका भी बताएंगे यह है रिजुनेशन सीरम है यह जो काफी रिसार्च के बाद बनाया गया है और यह प्यूर होमेपथिक इसमें किसी तरह का कोई केमिकल नहीं है यह प्यूर होमेप्राइटिक है इसको आप इजली अपलाय कर सकते हैं अपने स्केल्प में और इसको रेगुलर अपलाय करने से आपको काफी बेनिफिट्स मिल सकेंगे बिकाज यह पूरा नैच्रल है कोई भी केमिकल नहीं है इसमें तो यह आपको काफी आपके हेर्स को आपके स्केल्प को बहुत हेल्दी रखेगा इसको अगर यूज करते हैं तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम होगी नहीं इन चांस अगर आपको कोई कोई डिसीज है या किसी वज़े से इवन भहुत सारे कैंसर प्रेशन रहते हैं जी कीमो थेरपी करवा चुके होते हैं तो उनके लिए भी यह चीज़े काफी अच्छी पुरी जड़ी बुटियों का पाउडर से बनाया गया है आप इसको अपलाए करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इतना इसकी जो है वो काफी ठिक है यह है एर रिजुवनेशन सीरम तो इसको अपलाए करने गा तरीका यह है कि आप इसको अपने सूखे बालों में लगाना है ठीक है बाल आपकी गिले नहीं होने चीए और आपको इसको ऐसे फिल कर लेना है और जब यह फिल हो जाए तो आपको अपने बालों में ऐसे लगाना है जोस्तों कि देखें जड़ों में यह ऐसे लगाना है तो ऐसे आप अपलाए करना है फिर आपको हलके से जे लगाया है या नहीं लगाया है पर आता है आपका है रोल तो यह आपको हफते में दो बार यह आपको मन करें तो आपको 20 लों करना है तो अब हफते में एक या दो बार या तीन बार आप डेली भी में इसको ऍपलाएद कर систем म missed ये नहाने से एक दू घंटे पेले आप अपलाय कर ले, अपने बालों में की जड़ों में लगा ले, पूरे बालों में लगा ले, अगर आपके बालों में डेंटर्फ है, सफेद बाल है, कोई इंफेक्शन है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा और बेनिफिशल है और अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं उमरे से पहले तो उसमें भी काफी help मेलेगी आपको ये आपके बालो को gray होने से बचा सकते हैं दास्त हमारा शेंपू है शेंपू को आपको बाल अपने सबसे पहले करना है उसमें से आपको थोडा सा मॉंक, लेना है यह खाए छेख पर बाल होने हैं ताकि भीजेता है एसे प्रसमें प्रस पांच मिनिट के लिए रहना है ले देना है आपको फिर लास्ट में आप अपने बार पांच मीट के बाद धो सकते हैं तो यह है हमारा कोमबो पे इसको आप पंगा सकते हैं अब इसकी जो कीमत है वो बहुत ही चीफ है बहुत ही सस्ता है आपको हेर के रिव्यू भी मिल जाएंगे हमाये चैनल पर काफी रिसर्च के आप लोग की साथ इस चीज को शेयर करें ताकि आप लोग भी इस चीज का फाइदा उठा सकते हैं और यह तैयार किया हुआ पेकेट नहीं है कि आप कोई बटन दबाएंगे और आप सिधा इसको बाय कर लेंगे ऐसा नहीं होने वाला है इसके लिए आपको कॉल करना है या आप वर्टसप कर सकते हैं हम आप से प्रॉपर कंसलिडेशन करेंगे उसके बाद ही आपके हिसाब से जो भी बेस्ट होगा वो आपको मिलेगा जो भी आपकी हेर की कंडिशन रहेगी उसके हिसाब से जो अच्छी चीज तैयार हो सकती है जो अच्छा ट्रीटमेंट आपके लिए तैयार हो सकता है, तो ट्रिटमेंट हम आपके लिए तियार करेंगे, यह जो हमने बनाया है यह रेगुलर यूज के लिए बनाया है, जो नॉर्मली फीपल यूज कर सकते हैं इनको कोई डी-सी इज नही है, नॉर्मली अपन आम तोर पर शेंपू हेयर ओयल यूज करते ही है तो उसी चीज को ध्यान में रखते विए नॉर्मल लोगों के लिए बनाएगे कि आप रेगुलर बेसिस पर इस चीज को यूज कर सकते है और इसकी जो कॉस्टिंग है इन तीनों की ट्रायल पेग की हमारी व आपको क्या रिजल मिलता है जरूर दीजिएगा और इसके जो है आगे बड़े पेग भी है जो बहुत ही चीप रेट पर है आप उनको भी फिर आगे जाकर और भी अच्छा ट्रिटमेंट ले सकते हैं तो आज के लिए इतना ही फिर हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए टेक्यार गुडबाई इस्टे हेल्दी इस्टे कनेक्टेड बेल्स ओन बस्ते हैं भी जाओे जाओ टो आपरा कर दो आज की द्यार आप यादो आट जाए जाओ बनाई